हेलो फ्रेंड्स, आज हम वर्कशॉप टेक्नोलॉजी और मेट्रोलॉजी 209 में कंपैरेटर है। इस कंपैरेटर के अंतर्गत इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक कंपैरेटर है, इनके बारे में पढ़ेंगे। तो पहले हम पढ़ते हैं इलेक्ट्रिकल कंपैरेटर अर्थात विद्युत तुलनित्र। तो तुलनित्र होते हैं, उन तुलनित्रों में हमें विभिन्न प्रकार से आवर्धन प्राप्त करते हैं और जिस विधि से आवर्धन प्राप्त किया जाता है उसी के अनुसार कंपैरेटर है, उस कंपैरेटर को क्लासीफाई किया जाता है। अदर अगर यांत्रिक विधियों से आवर्धन प्राप्त किया जा रहा है तो उसे हम यांत्रिक तुलनित्र कहते हैं, और अगर विद्युत विधि से आवर्धन प्राप्त किया जा रहा है तो उसे विद्युत तुलनित्र कहते हैं। तो विद्युत सिद्धांतों पर आधारित अनेक प्रकार के विद्युत तुलनित्र है वो बनाए जाते हैं। इनमें जो प्रमुख है वो है आपके इलेक्ट्रोलिमिट, इलेक्ट्रोमैकेनिक आदि, इलेक्ट्रोलिमिट एवं इलेक्ट्रोमैकेनिकल आदि। तो इसके अंतर्गत आज हम इलेक्ट्रोलिमिट तुलनित्र है इसके बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले इसका सिद्धांत पढ़ेंगे कि किस सिद्धांत पे ये कार्य करता है। तो इलेक्ट्रोलिमिट तुलनित्र है ये आपका व्हीट स्टोन ब्रिज इसके सिद्धांत पर कार्य करता है। व्हीट स्टोन ब्रिज का सिद्धांत है वो इस चित्र द्वारा दर्शाया गया है। चित्र में आपका व्हीट स्टोन ब्रिज दिखाया गया है। इसमें यदि डीसी धारा किसी बैटरी द्वारा प्रवाहित कराई जाए, ये बैटरी लगाई हुई है तो बैटरी बैटरी से हम डीसी करंट है, डीसी धारा है वो प्रवाहित करेंगे। तो व्हीट स्टोन ब्रिज है, इस व्हीट स्टोन ब्रिज में अगर हम डीसी धारा किसी बैटरी द्वारा प्रवाहित कराएँ तो भुजाओं के प्रत्येक जोड़े में, जैसे आर वन are to हो गया, आर थ्री आर फोर हो गया, तो भुजाओं के प्रत्येक जोड़े में प्रतिरोध का अनुपात बराबर होगा और ब्रिज है वो संतुलन में रहेगा एवं गैल्वेनोमीटर शून्य विक्षेप दर्शाएगा। तो ये बैटरी है आपकी, इस बैटरी से हमने डीसी करंट है वो डीसी करंट प्रभावित किया तो भुजाओं के प्रत्येक जोड़े में प्रतिरोध का अनुपात है वो बराबर होगा। बराबर होने से आपका ब्रिज है ये संतुलन में रहेगा और गैल्वेनोमीटर है वो गैल्वेनो गैल्वेनोमीटर आपका शून्य विक्षेप है वो दर्शाएगा।
अब इसके विपरीत किसी भी भुजा के प्रतिरोध को अगर हम बदल दें तो ब्रिज का संतुलन है वो बिगड़ जाएगा। ठीक है, अगर हमें किसी भी भुजा के प्रतिरोध को बदल दें तो बदल देने पर ब्रिज का संतुलन है वो बिगड़ जाएगा। एवं चिन्हांकित गैल्वेनोमीटर है उसमें विक्षेप आएगा। तुलनित्र के मापन प्लंजर के विस्थापन को बताने में समर्थ होगा। तो ये जो गैल्वेनोमीटर में विक्षेप आएगा, ये विक्षेप तुलनित्र है, उस तुलनित्र के मापन प्लंजर के जो विस्थापन है उसको बताने में सक्षम होगा। अब अगर हम डीसी के स्थान पर एसी करंट लें, डीसी धारा के स्थान पर एसी धारा लें, तो ब्रिज की भुजाओं में प्रतिरोध के साथ साथ इंडक्टेंस एवं कैपेसिटेंस यानी प्रेरकत्व और धारिता, इसका भी प्रभाव पड़ेगा अगर हम डीसी के बजाय एसी करंट लेते हैं तो। अब विद्युत सिद्धांत पर जो आधारित यंत्र होते हैं वो कैसे कार्य करते हैं, तो ये इलेक्ट्रोलिमिट तुलनित्र है, ये इसमें चित्र में दर्शाया गया है। विद्युतीय सिद्धांत पर आधारित माप यंत्रों में यंत्र के मापन शीर्ष में लगी कुंडलियाँ, कुंडलियों के जोड़े से प्रेरकत्व का एक जोड़ा बनता है। तो ये मापन यंत्र है, इस यंत्र के में, यंत्र के मापन शीर्ष में इसमें कुंडलियाँ लगी होती है। देखिए ये एक कुंडली ये है, एक कुंडली ये है, तो इसमें कुंडलियाँ लगी होती है, कुंडलियों के जोड़े से प्रेरकत्व का जोड़ा बनता है। कुंडलियों के बीच में एक लोहे की भुजा लगी होती है, ये कुंडलियाँ हैं, कुंडलियों के बीच में ये आपके ये लोहे की भुजा लगी हुई है। ठीक है, ये आपकी लोहे की भुजा है, ये लगी हुई है इन दोनों कुंडलियों के बीच में। तो यंत्र के मापन प्लंजर पर टिकी रहती है, और ये कहाँ पर टिकी हुई है, ये मापन प्लंजर है यंत्र का, मेजरिंग प्लंजर है। इस मेजरिंग प्लंजर पर, मापन प्लंजर पर ये लोहे की भुजा है वो टिकी हुई रहती है। अब जब ये लोहे की भुजा कुंडलियों के बीचों बीच रहती है, ये एक, एक कुंडली है, दूसरी कुंडली है, इनके बीच बिल्कुल बीच में है ये लोहे की भुजा। तो ये लोहे की भुजा जब दोनों कुंडलियों के बिल्कुल बीच में रहती है तो ब्रिज का परिपथ संतुलन में रहता है और आपका गैल्वेनोमीटर है वो जीरो रीडिंग, शून्य विक्षेप, शून्य विक्षेप है वो दिखाता है। अब जब प्लंजर कुछ ऊपर उठता है यानी जांचे जाने वाली सतह उसके ऊपर हमने रखा और उसमें कुछ इरेगुलरिटी आई जिसके कारण प्लंजर ऊपर उठा आपका। तो जब प्लंजर को जो ऊपर उठता है तो वह आर्मेचर को ऊपर धकेलता है। तो ये आपकी आर्मेचर लगी हुई है, ये दोनों कुंडलियाँ हैं, ये दोनों कुंडलियों के बीच में दोनों कुंडलियाँ वो आर्मेचर से जुड़ी हुई है। तो जैसे ये भुजा ऊपर होगी तो ऊपर होगी तो आर्मेचर है वो आर्मेचर ऊपर उठेगा, आर्मेचर को ऊपर धकेलता है, जिससे एसी ब्रिज की एक भुजा की कुंडली में जोड़ों का प्रेरकत्व है वो बदलता है। तो जोड़ों का प्रेरकत्व जब बदलेगा तो क्या होगा, ब्रिज का संतुलन है वो बिगड़ेगा। ब्रिज का संतुलन बिगड़ेगा तो आपका गैल्वेनोमीटर है उसमें विक्षेप आएगा। अब आपके प्रेरकत्व बदलने की मात्रा है वो आर्मेचर और प्लंजर के ऊपर उठने की मात्रा पर निर्भर करती है। ठीक है, प्लंजर ऊपर उठेगा तो ये इस भुजा को ऊपर उठाएगा, भुजा को ऊपर उठाएगा तो आपका आर्मेचर है वो आर्मेचर भी ऊपर उठेगा। तो ये जो प्रेरकत्व आपका बदलता है ये आर्मेचर और प्लंजर के ऊपर उठने की मात्रा पर निर्भर करता है। संतुलन बिगड़ने से गैल्वेनोमीटर में धारा प्रवाहित होती है जो मापन प्लंजर के विस्थापन के समानुपाती होती है। तो गैल्वेनोमीटर में जो धारा प्रवाहित होगी इसके मापन प्लंजर के ऊपर उठने से वो मापन प्लंजर के विस्थापन के समानुपाती होती है। यंत्र के आवर्धन को एक हज़ार से बीस हज़ार गुना तक रखा जाता है। तो इसमें मैग्निफिकेशन जो एम्पली मैग्निफिकेशन है, आवर्धन है, उसको हम एक हज़ार से बीस हज़ार गुना तक आवर्धित करते हैं, जिससे रीडिंग है वो आपकी अच्छे से ली जा सके। प्राय आवर्धन की अलग अलग प्रकार से होती है, अलग अलग रेंज होती है और इन्हें बदलने के लिए स्विच है वो लगे हुए रहते हैं। तो इस प्रकार आपका ये इलेक्ट्रोलिमिट तुलनित्र है वो कार्य करता है। अब हम नेक्स्ट चलते हैं इलेक्ट्रॉनिक तुलनित्र, इलेक्ट्रॉनिक कंपैरेटर। अब अगर हम इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से प्राप्त करेंगे आवर्धन तो इस सिद्धांत पर आधारित तुलनित्र है वो इलेक्ट्रॉनिक तुलनित्र कहलाएगा। इलेक्ट्रॉनिक तुलनित्र का सिद्धांत है वो आगे के चित्र में दिखाया गया है। इसमें एक मेजरिंग हेड होता है, उस मेजरिंग हेड में एक इंडक्टेंस ट्रांसड्यूसर है वो लगा हुआ रहता है।
ये आपका मेजरिंग हेड है, ये मेजरिंग हेड है। मेजरिंग हेड में ये इंडक्टेंस ट्रांसड्यूसर लगा हुआ है। ये आपका ऑक्सीलेटर है जिससे ऑक्सीलेशन उत्पन्न किए जाते हैं। ये आपका एम्पलीफायर है जो इन ऑक्सीलेशन को आवर्धित करता है। ये डीमॉड्यूलेटर है और ये आपका डीसी मेजरिंग यंत्र है। तो इसमें एक मेजरिंग हेड है। इस मेजरिंग हेड में क्या लगा हुआ है, मापन शीट्स है। इस मापन शीट्स में प्रेरक तो ट्रांसड्यूसर, इंडक्टेंस ट्रांसड्यूसर है, वो लगा हुआ है। इसके बाद में ऑक्सीलेटर है। इस ऑक्सीलेटर से हम एक निर्धारित आवृत्ति आवृत्ति के एसी दोलन वो प्रोड्यूस करते हैं। ऑक्सीलेटर है, ऑक्सीलेटर से निर्धारित आवृत्ति के एसी दोलन है वो उत्पन्न करते हैं। ट्रांसड्यूसर के ऊपर नीचे उठने से प्रेरकत्व बदलता है। आपका ट्रांसड्यूसर है वो ऊपर नीचे होगा, जिससे प्रेरकत्व बदलेगा, जिससे दोनों दोलनों की आवृत्ति बदलती है, जिससे दोनों की आवृत्ति बदलती है। ये आपका ट्रांसड्यूसर है, तो ये ऊपर नीचे होगा। ऊपर नीचे होने से आपका जो ऑक्सीलेटर है, इन ऑक्सीलेटर में दोनों की आवृत्ति है वो बदलेगी। तो ट्रांसड्यूसर के ऊपर नीचे उठने से प्रेरकत्व बदलता है, जिससे दोनों की आवृत्ति बदलती है। अब ये जो दोनों की आवृत्ति है, इसे हम एम्पलीफायर एम्पलीफायर में परिवर्तित करते हैं, एम्पलीफायर में एम्पलीफाइड करते हैं। एम्पलीफायर में एम्पलीफाइड करने के बाद डीमॉड्यूलेटर, ये ऑक्सीलेटर है, इसके ऑक्सीलेटर से बाद में एम्पलीफायर में इन ऑक्सीलेशन को एम्पलीफाई करेंगे। एम्पलीफाई करने के बाद में ये डीमॉड्यूलेटर लगा हुआ आपका, डीमॉड्यूलेटर के द्वारा इसको डीसी में बदल लिया जाता है और एक डीसी मीटर द्वारा इसको मापा जाता है। इसमें मीटर का जो विक्षेप है, ये जो मीटर है आपका डीसी मीटर, इस डीसी मीटर में जो विक्षेप आएगा वो विक्षेप इस ट्रांसड्यूसर के विस्थापन के समानुपाती होता है, ट्रांसड्यूसर के विस्थापन के समानुपाती होता है। इलेक्ट्रॉनिक तुलनित्र में एक रोडियो रे, रेडियो दोलित्र यानी रेडियो ऑक्सीलेटर है वो लगा होता है, जिससे निश्चित आवृत्ति में संवेग है वो उत्पन्न होते हैं। माप के बदलने पर मापन शीर्ष के विस्थापन से आवृत्ति बदलती है। तो ये मेजरिंग हेड है, इसको जांचे जाने वाले सतह पर हम अगर निश्चित आवृत्ति के ऐसी दोलन जब उत्पन्न करवाते हैं और वहाँ पे माप अगर बदलती है तो माप के बदलने पर मापन शीर्ष, ये जो आपका मेजरिंग हेड है, मेजरिंग हेड के विस्थापन से विस्थापन होगा, मेजरिंग हेड का विस्थापन होने से आवृत्ति बदलेगी।
मीटर का पैमाना सीधे लंबाई के लिए अंशांकित होता है। अभी आपका डीसी मीटर है, इस डीसी मीटर का पैमाना ये डायरेक्टली लंबाई के लिए अंशांकित है, ठीक है। अगर ये point two five M M की लंबाई से इसमें चेंज होता है तो आपका मीटर है वो direct two five point two five की रीडिंग लेने के लिए अंशांकित होगा। तो मीटर का पैमाना है ये सीधे लंबाई के लिए अंशांकित होता है। विभिन्न प्रकार के एडेप्टर लगाकर यंत्र को अनेक मापों जैसे बाहर और भीतर के माप, चौरसपन के परीक्षण, मोटाई के माप आदि के लिए प्रयोग किया जा सकता है, ठीक है। तो इसमें हम विभिन्न प्रकार के एडेप्टर लगा के इसी यंत्र को बाहर के माप लेने के लिए, भीतर के माप लेने के लिए, फ्लैटनेस के परीक्षण के लिए, मोटाई की माप के लिए आदि के लिए प्रयोग कर सकते हैं। उच्च आवृत्ति पर तुलनित्र अधिक सुग्राही होते हैं। अगर आपकी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है, आवृत्ति ज़्यादा है, तो ये ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं। आवृत्ति में परिवर्तन करके यंत्र की सेंसिटिविटी, यानी आवृत्ति में परिवर्तन करके यंत्र की सुग्राहिता है, इसको भी हम बदल सकते हैं। अब इलेक्ट्रॉनिक तुलनित्र की क्या-क्या विशेषताएं होती है। यंत्र के साथ सहायक युक्तियाँ होती है। जैसे आपको बताया कि विभिन्न प्रकार के एडेप्टर हम लगा के इसको विभिन्न मापों के लिए तैयार कर सकते हैं। तो यंत्र है, इस यंत्र के साथ सहायक युक्तियाँ होती है जिन्हें लगाने से विविध प्रकार की मापें हैं वो हम ले सकते हैं। इस प्रकार यंत्र को हम बहुउपयोगी वर्सेटाइल बना सकते हैं। तो ये पहली विशेषता होगी कि हम इसके साथ विभिन्न प्रकार की एक्सिलरी डिवाइसेज है वो यूज करके इसको हम कई प्रकार से उपयोग में ले सकते हैं, अर्थात इसको हम बहुउपयोगी बना सकते हैं, वर्सेटाइल बना सकते हैं। दूसरी विशेषता है सामान्य दिशा में, सामान्य दशा में इस यंत्र की प्रत्युत्तर देने की गति, यानी स्पीड ऑफ रेस्पॉन्स, यानी रेस्पॉन्स कितनी जल्दी देता है। तो सामान्य दशा में इस यंत्र की स्पीड ऑफ रेस्पॉन्स है वो काफ़ी अधिक होती है। ये प्राय point two second, point two second में ही अच्छा रेस्पॉन्स दे देता है। पूरे पैमाने के मापन के लिए यथार्थता एक परसेंट होती है। अगर पूरे पैमाने के लिए हम मापन करें फुल स्केल मेजरमेंट, तो उसके लिए जो एक्यूरेसी है, यथार्थता है, वो एक परसेंट होती है। कुछ विशेष प्रकार के इलेक्ट्रॉनिक यंत्रों में माप की स्वीकार्यता यानी एक्सेप्टेंस माप की एक्सेप्टेंस है और रिजेक्शन है, इसके लिए अलग अलग रंगों के बल्ब जल जाते हैं। तो इसमें अलग अलग रंग की लाइट है वो लगी हुई रहती है। तो कुछ विशेष प्रकार के इलेक्ट्रॉनिक यंत्र है, उनमें माप की एक्सेप्टेंस और रिजेक्शन के लिए अलग अलग रंग के बल्ब है वो जलते हैं, जिससे मापन यथार्थपूर्वक वह आसानी से लिया जा सकता है। यानी मापन है वो एक्यूरेसी से और आसानी से ले सकते हैं। ये यंत्र अति सूक्ष्म मापन के लिए भी प्रयोग किए जा सकते हैं। ये आपके इलेक्ट्रॉनिक तुलनित्र है, इनको हम अति सूक्ष्म मापन के लिए भी प्रयोग कर सकते हैं। तो ये हमने आज इलेक्ट्रिकल तुलनित्र, उनका सिद्धांत और कैसे कार्य कर, कार्य करता है, और इलेक्ट्रॉनिक तुलनित्र, उनका सिद्धांत और ये किस प्रकार कार्य करते हैं, इन दोनों का अध्ययन किया है। धन्यवाद।